तो आज का टॉपिक है साचिक प्रशाचन इसको इंग्लिश में एजुकेशनल एड्मिनिस्ट्रेशन कहा जाता है साचिक प्रशाचन दो सब्दों से मिलकर बना हुआ है एक सिच्छा और दूसरा है प्रशाचन सिच्छा को इंग्लिश में एजुकेशन कहा जाता है या लोग प्रशाचन का ही एक रंग है जिसका कारी होता है समाज की शंस्कृति को सुरचित रखना उसमें सुधार करना और उससे आगे बढ़ाते रहना प्रशाचन का अंग्रेजी रुपांतर होता है जिसका निर्माल लाटिन भासा के मिनिस्टर सबसे हुआ है मिनिस्टर का अर्थ होता है जो व्यक्ति सदेव दूसरों के हित्में कारी करता रहे ब्रिटेनी का एंसाइकलोपीडिया के अनुसार उन्होंने कहा एड प्लस मिनिस्टर जिसका अर्थ होता है कारियों का निश्प प्रशाशन चात्रों के विक्तित पर निर्मार पर अधिक प्रयास देता है इसका उद्देश होता है निर्धार लच्चों को प्राप्त करना होता है इसका उद्देश इसकी परिबाशा की बात करें तो परिबाशा सिच्छा अनुशंधान के विश्वकोस के अनुसार इसमें कहा गया है कि साचीक परिशाशन ने एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके दोरा संबंदित व्यक्तियों के प्रयासों का शमनवे तथा उचित विकास हो सके इसके अंतरगर प्रोण हो एमकारिकरताओं के विकास का भी महत्व दिया गया है ग्राहम बेलफॉर की अनुशार उन्होंने कहा है कि साचिक प्रशाषन का उद्देश योगी सिच्चकों से उचित सिच्चा ग्रहन करने हैं तू इस प्रकार सच्चम बनाना है जिससे वे अलप साधनों की अंतरगत प्रसिच्चित होकर अधिक से अधिक लाप्राप्त कर सक किया जाते हैं ब्रुक एडम्स के अनुसार उन्होंने कहा कि साची प्रिशेशन प्राया परस पर विरोधियों तरतर समाजिक सक्तियों को ही एक संगठन में इतनी चतुराई से जोड़ता है कि वे सब मिलकर एक इकाई के समान कारी करते हैं थैक्स फॉर वॉचिंग